हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे इंग्लिश सब्जेक्ट जो कि आपका 10th board है। जैसे कि हम जानते हैं 10th board बहुत ही बच्चों को एक डर रहता है कि 10th board है, हम कैसे करेंगे, क्या करेंगे। अब जैसे कि आप जानते हैं कि पेंडेमिक सिचुएशन चल रही है, बहुत कोरोना वायरस ने सबको बहुत हिला रखा है, तो घबराने की बात नहीं है, हमको पॉजिटिव रहना है। कुछ भी है, हमको पढ़ाई तो करनी है, हमें आगे बढ़ना है, हमारी ग्रोथ तो रुक नहीं सकती। हमें लाइफ में आगे जाने के लिए हमें ऑनलाइन स्टडीज़ करनी ही है। तो ऑनलाइन स्टडी का जो फ़ायदा है आपको घर बैठ के ही मिल रहा है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है आपके लिए। तो आज जो मैं आपको, जैसे कि आपको इंग्लिश पढ़ाने जा रही हूँ, और इंग्लिश में जो 10th board में जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको करवाऊंगी। आपके जो दो बुक्स हैं वो भी आपको करवाई जाएगी, आपका Grammar है, आपका राइटिंग पोर्शन है, वो सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके करवाऊंगी। लेकिन अभी जो है आपका जो टॉपिक मैं ले रही हूँ वो Tense टॉपिक जो यहाँ लिखा हुआ है Tense, ये Tense टॉपिक इतना मतलब टफ नहीं है जो बच्चे सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा टफ है, हमसे नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि Tense ही एक ऐसी चीज़ है जिसके माध्यम से, जिसकी वजह से आप अपने आगे के जो क्वेश्चंस हैं, आगे के जो टॉपिक्स हैं, जैसे कि active passive voice, direct indirect speech और इवन की सेंटेंस मेकिंग, सेंटेंस रीअरेंजिंग भी आपके बोर्ड्स में आता है, तो सेंटेंस रीअरेंजिंग भी आप Tense के माध्यम से ही कर पाएंगे। तो बेटा मैं आपको Tense टॉपिक जो जिसे हम हिंदी में बोलते हैं काल, तो काल को जब आप हिंदी में कर सकते हैं तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं। इंग्लिश में तो बहुत इजी वे है करने का, इसको हम हिंदी में बोलते हैं काल। तो Tense, जैसे कि Tense टॉपिक जो है, हमारे तीन तरह के Tense होते हैं। पहला होता है प्रेजेंट, सेकंड होता है पास्ट और थर्ड होता है फ्यूचर। देखिए टाइप्स ऑफ Tense, प्रेजेंट, दूसरा आपका होता है पास्ट और तीसरा आपका होता है फ्यूचर। तो ये तीन तरह के Tense होते हैं। इन तीनों टेंसेस के बारे में हम चर्चा करेंगे। प्रेजेंट Tense का मतलब है ऐसा काम जो कि अभी प्रेजेंट में हो रहा है, यानी कि ऐसा काम जो कि प्रेजेंट में हो रहा है उसे हम प्रेजेंट Tense कहते हैं, यानी कि वर्तमान में। हिंदी में प्रेजेंट को बोलते हैं वर्तमान। दूसरा हमारा आता है पास्ट। तो पास्ट का मतलब होता है जो बीता हुआ कल है, यानी कि भूतकाल, यानी कि जो बीता हुआ कल है, यानी कि कल जो हो गया या कुछ साल पहले, कुछ साल पहले की बात की जा रही है या कुछ महीने पहले, कुछ हफ्ते पहले, तो उसे हम क्या बोलेंगे बेटा? भूतकाल, पास्ट Tense. सेम एज अगर हम बात करें तीसरे Tense की, तो तीसरा Tense हमारा होता है भविष्य काल, जिसे हम फ्यूचर Tense कहते हैं।
तो ये तो हो गया प्रेजेंट, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल, ये तीन Tense आपको दिए गए हैं। अब Tense की बात तो यहाँ हो गई, तो हमें Tense सीखने हैं, तो आप खुद सोचें क्या Tense के माध्यम से हम अंग्रेजी बोल सकते हैं? बिल्कुल बोल सकते हैं। ये बहुत इजी तरीका है इंग्लिश बोलने का। बहुत से कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में आप जाते हैं, आप देखते हैं, आपने बहुत लोगों से सुना भी होगा कि वहां पर जो है इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स कराया जाता है। वो कोशिश तो करते हैं, लेकिन क्या वो सीख पाते हैं? तो बेटा आप अपने घर पे बैठ के ही बहुत अच्छे से काफी कुछ कर सकते हैं। ये राइट समय है, ये बिल्कुल सही समय है। इस समय का आपको सदुपयोग करना है, आपको अच्छा यूज करना है समय का, तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। आप इंग्लिश भी स्पीक कर सकते हैं, आप अपनी Grammar भी कर सकते हैं। मैं आपको जो करवाऊंगी आपको सारी चीजों में हेल्प मिलेगी। तो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीन Tenses हैं, तीनों Tenses को एक एक करके समझाऊंगी। लेकिन इससे पहले आपको मैं बता दूं कि ये तीनों Tense जो हैं, इन तीनों Tenses के भी टाइप्स होते हैं। कैसे? इनके भी टाइप्स होते हैं, टाइप्स ऑफ Tenses, चाहे वो प्रेजेंट है, चाहे पास्ट है, चाहे फ्यूचर है, इनके भी टाइप्स होते हैं। तो कैसे, अगर बात की जाए प्रेजेंट की, पास्ट की या फ्यूचर की, तो चार टाइप्स होते हैं इसके भी। Indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, ये चार टाइप्स होते हैं। Indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, ये चार तरीके के आपके Tense जो है प्रेजेंट में भी आएंगे, पास्ट में भी आएंगे और फ्यूचर में भी आएंगे। तो बहुत सिंपल है। अब उसके बाद हमारा आता है नंबर्स। मैंने ऐसे ही एक बच्चे से पूछ लिया, बेटा बताए नंबर्स क्या होते हैं, तो एक बच्चे ने जवाब दिया कि सम विषम, जैसे आपके होते हैं मैथ्स में, गणित में होते हैं ना सम विषम, ऐसे ही उसने अपना जवाब दे दिया। और number, even number, prime number, English में जैसे ये नंबर्स उसने बोले, जैसे कि हम सम विषम बोलते हैं। तो लेकिन मैथ्स की बात नहीं हो रही अपनी यहाँ पर, अपन कर रहे हैं इंग्लिश की बात। तो इंग्लिश में जो नंबर्स होते हैं वो दो तरह के नंबर्स होते हैं, जिसको हम बोलते हैं, पहला तो आता है सिंगुलर नंबर और दूसरा आता है प्लूरल नंबर। सिंगुलर नंबर का मतलब होता है, जैसे हिंदी में हम बोलते हैं एक वचन, ऐसे ही इंग्लिश में सिंगुलर नंबर, इसको एक वचन बोलते हैं और इसको बहुवचन बोलते हैं। एक वचन और बहुवचन। अब एक वचन जो है उसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हमारे जो एक वचन में आता है ही, she, it, name, या कोई भी एक वचन की चीज आ जाए। ऐसे ही बहुवचन में क्या आएगा, आई, वी, यू, दे, या बहुवचन में यानी कि जो असंख्य मात्रा में कोई चीजें होती है, या हम कह सकते हैं एक से ज्यादा जो नंबर में होती हैं उसे हम बहुवचन कहते हैं, और जो अपने आप में एक होती है उसे एक वचन कहा जाता है। ही को हम यूज करते हैं किसके लिए, लड़के के लिए। शी का प्रयोग लड़की के लिए किया जाता है। इट का प्रयोग किसी चीज के लिए, किसी वस्तु के लिए या किसी जानवर के लिए या किसी पक्षी के लिए किया जाता है। और नेम का मतलब आपको पता ही है, नाम के लिए किया जाता है। सेम एज I का प्रयोग जो होता है मैं के लिए किया जाता है, वी का मतलब होता है हम, यू का मतलब होता है तुम, और दे का मतलब होता है वे, यानी कि बहुवचन। अब आप लोग बेटा ये सोच रहे होगे कि मैंने आपको यहाँ पर आई जो है, आई तो एक ही होता है भाई, मैं, मैं तो एक ही हूं ना, मैं तो अनेक नहीं हो सकती, तो ऐसे ही आई तो एक है, लेकिन आप सोच रहे हो कि मैम ने यहाँ पर बहुवचन में क्यों लिख दिया, तो इसका भी एक कारण है कि आई जो होता है, ऐसा कहा जाता है आई को हमेशा अन्यों के साथ रखा जाता है, आई को कभी भी अकेला नहीं रखा जाता। इसके इसके ऊपर एक बहुत ऐसा मजाक सा एक बना हुआ है, जैसे कि बोला जाता है आई में अहम भावना ना आ जाए, इसलिए आई को सबके साथ रखा जाता है, यानी कि सबके साथ आई को रख दिया गया है। ऐसे यू की बात की जाए तो यू को भी, भाई यू भी तो एक ही हुआ यू, लेकिन यू को हम अन्यों के साथ भी यूज करते हैं। जैसे कि कोई भी टीचर आपकी क्लास में आती है तो आपको वो गुड मॉर्निंग, आप लोग उन टीचर्स को क्या करते हैं, गुड मॉर्निंग विश करते हैं, तो टीचर आपको रिप्लाई में क्या करेगी, गुड मॉर्निंग विश करेगी, तो टीचर क्या कहेगी, good morning all of you. तो ऑल ऑफ यू, ऐसा तो नहीं है ना कि टीचर के लिए कोई फेवरेट है, टीचर के लिए तो बहुत सारे बच्चे हैं, तो टीचर अपने आप में ही क्या कर रही है वहां पर, आपने जब टीचर को गुड मॉर्निंग बोला तो टीचर ने आपको रिप्लाई किया, तो रिप्लाई जब किया तो टीचर ने सबको रिप्लाई किया, कोई एक बच्चे को पकड़ के उसने रिप्लाई नहीं किया। तो इसका मतलब क्या हुआ, यू जो है सबके साथ प्रयोग में किया जाता है।
तो ये तीन चीजें अभी मैंने बताई, रिवाइज करते हैं, एक बार रिवीजन ले लेते हैं इस चीज का भी। हमारे तीन Tense होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। इसी तरह से टाइप्स ऑफ Tenses बताए, आपके चार टाइप्स है, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. इसी तरह से दो नंबर्स मैंने आपको बताए, singular number and plural number, ये दो नंबर्स आपके होते हैं। अब हम बात कर रहे हैं काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। अब वाक्य भी तो होते हैं, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। भाई वाक्य, सेंटेंस मतलब क्या होता है? वाक्य। अब वाक्य की बात की जाए तो उसके भी प्रकार होते हैं, तो वाक्य कैसे सीखेंगे? वाक्य सीखने के लिए ये सीखना बहुत जरूरी होता है। वाक्य के लिए हमें क्या करना है कि भाई कोई भी वाक्य है हमारा तो उसको हम चार तरीके से बोल सकते हैं। वैसे तो पांचवा तरीका एक प्रश्नवाचक होता है, वो मैं आपको बाद में करवाऊंगी जब मैं आपको एक्टिव पैसिव या डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच समझाऊंगी, लेकिन अभी मैं चार तरीके जो Tense के अकॉर्डिंग होते हैं वो मैं आपको करवाना चाहती हूँ। तो आपको बता दूं कि आपके चार तरीके कौन-कौन से होते हैं। पहला आपका आता है अफर्मेटिव, जिसे हम बोलते हैं सिंपल सेंटेंस। अफर्मेटिव मतलब होता है सिंपल सेंटेंस, जिसे हम सकारात्मक वाक्य कहते हैं हिंदी में। दूसरा आता है नेगेटिव सेंटेंस, जिसे हम नेगेटिव मतलब नकारात्मक वाक्य बोलते हैं हिंदी में, नेगेटिव सेंटेंस। तीसरा हमारा आता है इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक। ये तो क्या हो गया? साधारण वाक्य, ये नकारात्मक, ये प्रश्नवाचक, और इसी तरह से एक चौथा जो फोर्थ नंबर का जो होता है वाक्य वो है इंटेरोगेटिव नेगेटिव, इसे बोलेंगे प्रश्नवाचक प्लस नकारात्मक। ठीक है, तो ये आपके चार तरह के वाक्य होते हैं जिसको हमें यहां पर पढ़ना है।
अब आप सोचें कि भाई आप ये सोच रहे होंगे कि भाई ये चार वाक्य अगर मैम ने लिखे हैं तो इसका सेंस क्या हुआ। ये मैंने आपको इसलिए लिखवाए हैं क्योंकि आपकी जो एक्सरसाइज आएगी, यानी कि एक्सरसाइज जो दी जाएगी आपके बोर्ड में filling the blanks with appropriate form of the verb, तो उस एक्सरसाइज में आपको जो दिया जाएगा वो एक्सरसाइज फिलअप होंगे, यानी कि आपको रिक्त स्थान दिए जाएंगे और आपको उसको कंप्लीट करना है। हो सकता है उस वाक्य में साधारण वाक्य भी हो और हो सकता है उस वाक्य में नकारात्मक वाक्य भी हो। तो नकारात्मक वाक्यों के लिए हमें क्या करना है, नकारात्मक वाक्य जो होंगे उसमें आपको नॉट करके ब्रैकेट में, यानी कि एक ब्रैकेट बना दिया जाएगा, इस तरह से आपको नॉट और वर्ब दे दी जाएगी। जैसे नॉट लुक आ गया और इस तरह से आगे ब्लैंक आ गया। जैसे यही सेंटेंस मान लो, अभी तो मैंने आपको करवाए नहीं है इसलिए आपसे अभी शायद नहीं हो, तो आप एक बार इस सेंटेंस को देखें। इस सेंटेंस को देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि आपके बोर्ड में ऐसे करके एक्सरसाइज आएगी। तो इस एक्सरसाइज के लिए आप देखिए ये नकारात्मक है, यानी कि नॉट जो आ गया यानी कि नेगेटिव है, नेगेटिव सेंटेंस को बता रहा है। तो ऐसे नेगेटिव सेंटेंस के लिए हम क्या करेंगे, क्या हेल्पिंग वर्ब लगेगी, नॉट के साथ क्या यूज होगा और कैसे हम इस वर्ब को यूज करेंगे। ठीक है, वैसे तो आपको बताना ही डज नॉट लुक, ये जो मैंने ऊपर ये कॉमा करा है इसको शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं डजंट। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, डजंट। ठीक है, तो ये तो आपको मैंने एक एग्जाम्पल बताया है, ऐसे आपके बोर्ड में आएंगे आपको इस तरह से। कैसे, अब मैंने तो ये फिल कर दिया क्योंकि मुझे पता है इसमें doesn't, does not plus V one आना है, इसलिए मैंने फिल कर दिया। लेकिन आपको क्या करना है, आपको तरीका सीखना है, यही तरीका आपको करना है बोर्ड में। तो ये नॉट जो है हमने यहां पर यूज किया है। तो यहां पर इन वाक्यों का सेंस यही है कि आप इन वाक्यों को समझने के बाद ही हाँ हम क्या कर सकते हैं कि आप वाक्य कर सकते हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स कर सकते हैं। अब अगली बात जो आती है, मैं आपसे एक चीज पूछती हूँ कि भाई चार वाक्य मैंने आपको बताए, तो क्या चार वाक्य ही बनेंगे या इसके अलावा भी कुछ बन सकता है? किसी भी वाक्य को बनाने में क्या ये चार वाक्य ही बनेंगे या इसके अलावा भी हम और वाक्य भी बना सकते हैं? किसी एक वाक्य को क्या हम आ, एक वाक्य का क्या पूरे Tense में चार वाक्य ही बनेंगे? नहीं, एक वाक्य से मैं आपको 48 सेंटेंस, 48 सेंटेंसेस सिखाऊंगी।
यानी कि अगर आपका एक सेंटेंस है तो उस सेंटेंस से आप 48 सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? भाई सिंपल सी बात है, आप खुद अनुमान लगाएं, एक बार सोचें कि अगर ये तीन Tense है तो तीन Tense यहाँ हो गए और ये कितने हैं, चार, चार Tense हो गए, तो तीन गुणा चार करो बारह हो गए, ठीक है। और बारह सेंटेंस अगर बन रहे हैं, अगर बारह Tense, बारह सेंटेंसेस इसके बन रहे हैं तो एक के चार हो गए, यानी कि प्रेजेंट Tense के चार हो गए, पास्ट के चार हो गए, फ्यूचर के चार हो गए, तो बारह वैसे भी बारह बन रहे हैं और इसमें भी तीन गुणा चार करोगे तो बारह Tense, ठीक है, बारह सेंटेंस बन गए। अब बारह सेंटेंस बने तो हमारे ये चार सेंटेंस और भी तो है, तो ये चार गुणा करो अड़तालीस, एक वाक्य के अड़तालीस सेंटेंस आसानी से बन जाते हैं। तो बहुत सिंपल बन जाता है, एक वाक्य के 48 सेंटेंस हम बना सकते हैं बहुत इजी तरीके से। आप बोलना सीख जाएंगे, आप लिखना सीख जाएंगे, आप अपनी एक्सरसाइजेस करना सीख जाएंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा इस पर ध्यान देना होगा, थोड़ा सा अटेंशन रखना होगा। आप सीखें, मन लगा के सीखें, बहुत अच्छे से आप कर पाएंगे। आप घर बैठे ही इंग्लिश भी सीख पाएंगे, आप स्पीकिंग भी कर पाएंगे, छोटे-छोटे सेंटेंस से बोलना सीखेंगे आप। तो यही बहुत अच्छा फंडा है जो हमें सीखना है। अब बात करते हैं, ये तो चीज हो गई, अब बात करते हैं हम पहला Tense हम ले लेते हैं, प्रेजेंट Tense हमारा पहला Tense है, इस Tense को हम ले रहे हैं, इस Tense के साथ हम इंडेफिनेट उठा रहे हैं क्योंकि पहला Tense का Tense कौन सा है, इंडेफिनेट। तो प्रेजेंट Tense मैं ले रही हूं अभी, प्रेजेंट Tense का इंडेफिनेट मैंने उठा लिया। प्रेजेंट इंडेफिनेट क्या होता है, अब ये देखिए, प्रेजेंट इंडेफिनेट Tense का मतलब है वो Tense जो कि अभी चलता है, यानी कि जो अभी होता है उसे प्रेजेंट इंडेफिनेट Tense कहते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनेट के लिए सिंपल सी पहचान है, वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है। हिंदी में हर वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है आता है, तो उसे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense कहते हैं। यदि वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है आता है तो उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense कहा जाता है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है, हमारे पास जिस तरह से दो नंबर्स होते हैं, singular number and plural numbers, तो हमारे स्ट्रक्चर्स भी दो होंगे, सिंगुलर नंबर का और प्लूरल नंबर का दो स्ट्रक्चर होगा, singular number and plural number. Singular number के लिए हमारा जो स्ट्रक्चर है subject plus V one S oblique E S plus object, ये हमारा सिंगुलर नंबर का स्ट्रक्चर है। और प्लूरल नंबर का जो स्ट्रक्चर है subject plus V one plus object, ये हमारा प्लूरल नंबर का स्ट्रक्चर है। तो सिंगुलर नंबर का जो स्ट्रक्चर है उसके लिए हम ध्यान रखेंगे कि हमारी वर्ब, ये सब्जेक्ट मतलब कोई कर्ता, सब्जेक्ट को क्या बोलते हैं? कर्ता, यानी कि किसी काम को करने वाला व्यक्ति कर्ता कहलाता है, सब्जेक्ट कहलाता है। और we one का मतलब होता है, वी का मतलब होता है वर्ब, यहाँ पर वी का मतलब क्या है? वर्ब। और वर्ब के साथ फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। वर्ब कौन सी आएगी? केवल फर्स्ट फॉर्म। और एस ऑब्लिक ई एस का मतलब है यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का यूज किया जाता है। एस या ई एस का मतलब है कि कहां पर हम एस लगाएंगे, या तो एस लगाएंगे या ई एस लगाएंगे, किसमें? सिंगुलर नंबर में। उसके बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग कर लिया जाता है। दोबारा से मैं रिवाइज कर रही हूं कि सिंगुलर नंबर का मतलब है कि हमारा स्ट्रक्चर होता है subject plus V one S oblique E S plus object, यानी कि एस ऑब्लिक ई एस का जो यूज होता है वो कहाँ होगा? केवल सिंगुलर नंबर में होगा, क्रिया के आगे, यानी कि जो भी वर्ब है उसके बाद हम एस या ई एस का यूज करेंगे। एस कहाँ होगा और ई एस कहाँ होगा वो हमें आइडेंटिफाई करना है, पता लगाना है। ई एस का प्रयोग जो होगा वो मैं आपको अभी यहाँ लिख के दे रही हूँ। ई एस का यूज कहाँ होगा? होगा तो सिंगुलर नंबर में ही, और एस का यूज भी सिंगुलर नंबर में ही होगा। प्लूरल नंबर में इन दोनों का प्रयोग नहीं होता है क्योंकि वर्ब के बाद एस या ई एस नहीं है। ऐसे ही ई एस का यूज होगा S H C H S S O X double Z. तो ये अगर वर्ब के लास्ट में आपको कहीं भी ये आपको अल्फाबेट्स दिख जाते हैं S H C H S S O X double Z, ऐसे अल्फाबेट्स दिख जाते हैं तो आप ई एस लगा देंगे। अगर आपको सिंगुलर नंबर में ये अल्फाबेट्स यानी कि S H C H S S O X double Z नहीं दिखते तो आप एस का प्रयोग करेंगे, यानी कि इसके अलावा, अदर देन। दोबारा से देखिए कि आपको क्या करना है। आपके जो स्ट्रक्चर्स बता रखे हैं singular number and plural number. Singular number का जो स्ट्रक्चर होता है वो subject plus V one plus object होता है, और प्लूरल नंबर का जो, आ, आ, जो प्लूरल नंबर का subject plus V one plus object है और सिंगुलर का subject plus V one S या ई एस प्लस ऑब्जेक्ट है। आपको ध्यान रखना है एस या ई एस कहाँ लगेगा। ई एस का यूज जो होगा वो केवल ऐसी वर्ब्स में होगा, सिंगुलर नंबर होना चाहिए, हमको ध्यान रखना है सिंगुलर नंबर होना चाहिए, और वर्ब के लास्ट में अगर S H C H S S O X double Z है तो हम ई एस का यूज करेंगे, अदरवाइज हम सिंगुलर नंबर में इसके अलावा कोई वर्ब मिलती है तो हम केवल एस का यूज करेंगे। तो ये तो आपका बेसिक कंसेप्ट है जो मैंने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताया। इसके बाद प्रेजेंट इंडेफिनिट के बाद हम अगली चीज जो पढ़ रहे हैं इसी में जो प्रेजेंट इंडेफिनिट की एडवर्ब्स हैं वो मैं आपको लिख देती हूँ अभी। प्रेजेंट इंडेफिनिट की वर्ब्स देखिए, एडवर्ब्स जो होती हैं ये हमारी पहचान होती है कि हमारा Tense कौन सा है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट की एडवर्ब्स के लिए कुछ यहाँ पर मैं आपको लिख रही हूँ, कुछ वर्ड्स लिख रही हूँ, उसको आप देखेंगे। Generally, occasionally, rarely, daily, usually, every day, week, month, year, या एवरी के साथ कुछ भी आता है तो हम फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। लेट, मॉडल्स, मॉडल्स क्या होते हैं? जैसे कि can, could, may, might, shall, should, ought to, बहुत सारे मॉडल्स होते हैं, ये सारे मॉडल्स हैं, इनके साथ भी फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। और, और भी बहुत सी चीजें हैं जैसे कि एल ई टी, लेट। लेट एक वर्ड है जिससे कि हम कहते हैं लेट, चलो लेट, जैसे कहते हैं लेट्स डू दिस वर्क, चलो ये काम करें। तो लेट जो वर्ड है वो किसी चीज को करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे कि आपको एक्टिव पैसिव में ये लेट के सेंटेंस आते हैं एक्टिव पैसिव में, जैसे कि open the door, let the door be opened, जैसे कि close the window, let the window be closed. तो लेट का मतलब चलो ये काम करो, तो उसके लिए हम यूज करते हैं। तो लेट एक ऐसा वर्ड है जिसको हमेशा फर्स्ट फॉर्म यूज होगी, लेकिन एक्टिव पैसिव जब करेंगे तो उसमें आपका स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग हो जाता है, वो मैं आपको एक्टिव पैसिव में बताऊंगी। तो लेट हो गया, उसके साथ साथ आपको मैंने लेट लिखवाया भी है पहले, तो लेट के साथ साथ आपके और भी बहुत से हैं जैसे कि हैबिचुअल एक्शन। हैबिचुअल एक्शन मतलब जो कि अपनी हैबिट में है, जिसके हम यूज टू है, हम यूज टू वर्ड यूज कर सकते हैं इसके लिए। और इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव का मतलब होता है कि कोई भी क्रिया है उससे पहले हम टू का प्रयोग करते हैं, यानी कि अगर कोई भी क्रिया से पहले टू का प्रयोग हो जाए तो यानी कि क्रिया जो होगी वो फर्स्ट फॉर्म में होगी। टू जो है फर्स्ट फॉर्म को बताता है, इन्फिनेटिव मतलब होता है टू। टू को हमेशा अगर टू कहीं भी आ जाता है तो क्रिया जो होगी वो फर्स्ट फॉर्म में आएगी। उसके बाद जो आता है आपका universal truth, universal truth, universal truth का मतलब होता है सार्वभौमिक सत्य। कोई भी सत्य है उसके साथ, सार्वभौमिक सत्य के साथ हमें फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है। उसके बाद साइंटिफिक फैक्ट, साइंटिफिक फैक्ट का मतलब है अगर किसी चीज को वैज्ञानिक तौर पर सत्य घोषित कर दिया गया है उसे हम साइंटिफिक फैक्ट कहते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जिसको हम कहेंगे कि फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा, तो हम फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। अब जैसे कि साधारण वाक्य जो थे, साधारण वाक्य में तो हमको स्ट्रक्चर कौन सा यूज करना है, subject plus first form S I S plus object. ऐसे ही प्लूरल नंबर में subject plus V one plus object. और अगर हम बात करें कि हमको अगर नेगेटिव वाक्य आ जाए तो आपको ध्यान रखना है कि इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज हो जाता है कि जो सिंगुलर नंबर है और प्लूरल नंबर है थोड़ा सा चेंज हो जाता है। सिंगुलर में तो डजेंट लग जाता है या डज not बोल सकते हैं प्लस we one, और इसमें do not plus V one. Singular और प्लूरल में यही डिफरेंस है कि अगर आपका कोई भी वाक्य जो है नकारात्मक होता है तो आपको डज not और do not का प्रयोग करना होता है। सिंगुलर में तो डज not का प्रयोग करेंगे और प्लूरल में do not का प्रयोग करेंगे। दोबारा से एक बार मैं रिवाइज कर रही हूँ ये चीजों को, ध्यान से सुने कि आपके मैंने तीन Tense बताए। तीन Tense होते हैं प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। तीनों Tenses को हम कर रहे हैं। पहला Tense जो है प्रेजेंट, मैंने उस Tense को लिया है, लेकिन उससे पहले मैंने आपको बताया नंबर्स। नंबर्स हमारे दो तरह के होते हैं, सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर। सिंगुलर नंबर में हमारा आता है ही, she, it, name, और प्लूरल नंबर में आता है आई, we, you, दे। ये तो हमारे नंबर्स हैं। अगर हम बात करें कि नंबर्स के बाद हमारे काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस, हमारे चार तरह के वाक्य होते हैं। जैसे पहला वाक्य मैंने बताया अफर्मेटिव यानी कि साधारण वाक्य, दूसरा मैंने आपको बताया नकारात्मक वाक्य, तीसरा जो यानी इंटेरोगेटिव यानी कि प्रश्नवाचक जिसे कहते हैं, और इंटेरोगेटिव नेगेटिव मतलब जिसे प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य कहा जाता है। Tense आपके जो बताए गए हैं वो चार Tense है, हर Tense में चार Tense होते हैं। यानी कि अगर मैं प्रेजेंट की बात करूं तो प्रेजेंट के चार हैं, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. ऐसे अगर मैं बात करूं कि पास्ट की तो पास्ट में भी चार होंगे, ऐसे फ्यूचर में भी चार होंगे। आपको ध्यान रखना है कि कैसे कहाँ यूज करना है, कैसे कहाँ वाक्य, यानी कि अगर मैं प्रेजेंट का इंडेफिनेट ले रही हूं तो उसके भी चार वाक्य बनेंगे, अगर मैं प्रेजेंट का कंटिन्यूअस ले रही हूं तो उसके भी चार वाक्य बनेंगे। ऐसे ही प्रेजेंट का परफेक्ट लेती हूँ तो उसमें भी चार, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का अगर लेती हूँ Tense, प्रेजेंट में प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस लेती हूँ तो चार Tense सेंटेंसेस इसके भी बन जाएंगे। अब बात आती है कि अगर इन एडवर्ब्स का ध्यान में दिया जाए, अगर हम इन एडवर्ब्स को ध्यान में रखेंगे तो हमें अपने वाक्यों को कंप्लीट करना होता है। एक्सरसाइज जो है, मैं आज आपको एक एक्सरसाइज दूंगी, उस एक्सरसाइज को आप करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि मान लो ये एडवर्ब्स मैंने आपको दी, इन एडवर्ब्स को ध्यान में रख के आपको जैसे कोई सेंटेंस आ जाए, जैसे कि he usually Go to cinema hall, आपको ये सेंटेंस आ गया। और आपको देखना है, सबसे पहली बात, आप पहली चीज जो देखेंगे वो एडवर्ब देखेंगे। आप, आप एक चीज ध्यान रखें, ए एस वी, इस चीज को बहुत जरूरी है याद रखना। इस वर्ड को जो मैंने ए एस वी वर्ड लिखा है इसको ध्यान रखें। ए मतलब होता है एडवर्ब, एस मतलब होता है सब्जेक्ट और वी मतलब होता है वर्ब। तो आपकी एडवर्ब यूजुअली है, यूजुअली मैंने आपको लिख के दिया है यहाँ पर यूजुअली, तो एडवर्ब आपकी यूजुअली फर्स्ट नंबर ये हो गया। सब्जेक्ट आपका ही है, तो ही आपका जो है वो सिंगुलर है। सिंगुलर नंबर में आपने देखा सिंगुलर नंबर जो होता है उसमें वर्ब फर्स्ट फॉर्म एस या एस लगता है। अब ही जो आपका सिंगुलर नंबर है, आप देखिए ओ लास्ट में वर्ब के ओ आ रहा है, तो ओ आ गया, तो क्या करेंगे, ई एस लगा देंगे, गोज। तो इस तरह से आपको एक्सरसाइज मैं अभी दे रही हूं, आप एक एक्सरसाइज करेंगे और कल मतलब नेक्स्ट क्लास में मैं आपकी एक्सरसाइज के ऊपर डिस्कस करूंगी और हम इस पर डिस्कशन में आपको मैं आंसर्स एक्सप्लेन करूंगी, कहाँ पे आपने करेक्शन करना है, कहाँ पे सही है, कहाँ गलत है, ये आप लोग आराम से कर सकते हैं जब मैं आपको आंसर की बताऊंगी। ओके।